दोस्तो एक बहुत ही पुरानी कहावत है कि भाई अगर आप किसी के उपर कीचड उचा लोगे तो भाई उस कीचड की छीटे आपके उपर भी पड़ेंगी और उसके बाद आपको उन छीटों का जवाब देना पड़ेगा तो दोस्तो ऐसा ही हो रहा है अरवाज खान के मामले में तो दोस्तो क्या है ये खबर चलिए मैं आपको बताता हूँ एलो प्रेंट्स मैं हूँ नरेंडर और मैं आपके लिए लिक रहा हूँ और एक खास रिपोर्ट जो कि जो भी या बॉलिवुड के रियल मेगा स्टार यानि कि भाई दबंग खान सल्मान खान के छोटे भाई यानि कि भाई अरवाज खान से तो दोस्तों आपको तो याद होगा कि कई दिनों से मैं ये खबर आप लोगों को बता रहा हूँ कि भाई इन दिनों कुछ सोचल मीडिया यूजर्स की हाला सैथी होगी है कि भाई वो अपने मुनाफ़े के लिए अपने फाइदे के लिए बिना कुछ सोचे समझे किसी के भी उपर कीचर उचाल रहे हैं यानि कि भीया इन लोगों को ऐसा लगने लगा है कि भाई ये लोग पलट कर जवाब नहीं देंगे लेकिन भाई अब वो टाइम गया और ये लोग अब पलट कर जवाब दे रहे हैं यानि कि भीया कुछ लोगों को बहुत महंगा पड़ ग यानि कि भी आइ इस मामले में Song- surrender के बड़े बड़े सितारों को इसाना बनाया गया है और भाइ लगातार उन सितारों को इन मामलों में घशेटने की भी कोशिस की जाती रही है तो दूस्तों इस मामले पर अभी तो बहुत सारे सितारों में अपने तरब से कोई कारवाही नहीं की है लेकर भाई अब ऐसा लगता है कि ये सितारे भी पलट कर जवाब देने के मूड में आ चुके हैं और इसका अगाज कुछ दिनों पहले सूरज पॉंचोली ने किया था जब उनका नाम घशिटा गया था दिसा सालियान के मामले में और उसके बाद अब उसी पंक्ती में अगला नाम आ चुका है अरबाज खान का यानि कि भी अरबाज खान को मिले कर कई सारी फेक खबरे फैलाई जारी थी कि भी उनका हाथ भी सुसान सिंग राजपूत और दिसा सालियान के मामले में है और भाई जब से ये फेक न्यूज सोशल मीडिया पर फैर लही थी इसको देखने के बाद भीया अरबाज खान ने भी अब लीगल एक्शन लेनी की तैयारी शुरू कर दी है यानि कि भीया अरबाज खान ने ऐसे लोगों के खिलाब मान हानी का दावा ठोका है जो कि भीया उनके खिलाब फेक खबरे फैला रहे हैं जूते और मॉप किये हुए फोटोस फैला कर ये पताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई देखो सुसान सिंग राजपूत और दिशाशालियान के मामले में अरबाज खान का भी हाथ है इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ऐसे लोगों के खिलाब कोट में मान हानी का दावा ठोक दिया है और भाई खबरे तो यहां तका रही है कि भाई ऐसे यूजर्स को ऐसे सोशल मीडिया यूजर्स को कोट की तरफ से ये सक्त आदेश दिया गया है कि वो ऐसी खबरे सोसल मीडिया पर ना फलाएं और उन लोगों ने जो भी खबर अरबास खान के खिलाब फैलाई है उसको इमेडियेट अपने सोसल मीडिया एकाउंट से हटाएं तो दोस्तो इस मसले पर आप क्या कहना चाहते हैं अपने कमेंड के माध्यन से मुझे जरू बताईएगा तो बहलूट से चुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल वारलू जेंक्शन को लाग के सब्सक्राइब करना ना भूले और मुझे उमीड है कि आप हमारे नए चैनल मेडम आगे बताईएगे तेस्टी को भी उसी तरह से प्यार देते आएगे जिस तरह से अभी तक आपने वारलू जेंक्शन को प्यार दिया है दोस्तों हम अपने इस चैनल में आपको तरह तरह के वेंजर मदा कर बताएगे और उसके साथ बताएगे कि कैसे आप अपने घर में बहुत ही आसानी से टेस्टी और हिल्डी फूड बना सकते हैं तो दोस्तों आप लोगों से मेरा निवेदन है यानि कि हम दोनों का निवेदन है कि आप हमारे इस नए चैनल को वैसा ही प्यार और विश्वाल दे जो कि आज तक आपने वारल लिव जेंचन को दिया है दोस्तों हमारे इस चैनल का नाम है टेशी कटोरी और उसका लिंक हम लोगने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा